आज यहाँ पर हम फंगल डिजीज़ का अध्ययन करेंगे। मानव में जो कवक द्वारा बीमारियाँ फैलती है उनका अध्ययन हम यहाँ पर करने वाले हैं। और सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कवक क्या होते हैं। कवक मल्टी सेलुलर होते हैं, बहुकोशिकीय, और इन कवक में यूकैरियोटिक लक्षण पाए जाते हैं। लेकिन जो ईस्ट है वो एक अपवाद है, ये एक यूनिसेलुलर होता है, एक कोशिकीय होता है ईस्ट। एक सिंपल ट्रिक दी गई है यहाँ पर, जिसके माध्यम से हम डिजीज़ का अध्ययन करेंगे यहाँ पर। तो देख लेते हैं इधर, इधर दिया हुआ है गंजा दामाद खाए फ्रूट। तो यहाँ गंजा से हो गया गंजापन, गंजापन होता है वो कवक के द्वारा होता है। और दमा, दामा से बन गया दमा, और द से बन गया दाद, और खाए से खास, और फ्रूट से एथलीट फुट, हाथी पांव रोग। That means overall disease है यहाँ पर गंजापन हो गया जिसमें बाल झड़ने लग जाते हैं, और दमा जिसमें क्या होता है कि श्वास लेने में हमें तकलीफ आती है, दाद हो जाता है और खाज खुजली हो जाती है। और एथलीट फुट, इसमें क्या होता है कि जो पाँव होता है मनुष्य का वो हाथी के जैसा हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पर ये गंजापन है, ये रोग होता है टीनिया कैपिटिस नामक कवक से होता है। ये रहा इसका नाम टीनिया कैपिटिस।